Dosto aj main apko ek bahut hi zyada intersting cheez batane wala hoon ki aap Windows 10 mein apne internet ki downloading aur uploading speed ko kaise check kr sakte hain aur sath hi har ek second ki aapko update milti rahegi ki is time aapke internet ki kitni downloading aur kitni uploading speed aa rahi hai. Aur waqt zaya kiye bina shuru krte hain. Aur shuru karne se pehle hello guys, main hoon Salman aur Technology Gyan Salman mein aapka hamesha ki tarah swagat hai. Welcome to technology Gyan Salman. Guys ये भी बहुत ही सिंपल ट्रिक है जिससे आप अपने इंटरनेट की स्पीड को चेक कर सकते हैं। और ज़्यादातर लोग sharing local area internet use करते हैं, जो कि वो आपको 5 MB का बोलकर आपको 2 MB देता है, जिससे आपने इंटरनेट कनेक्शन लिया होगा, अब वो भी आपको धोखा नहीं दे पाएगा। और सबसे पहले आपने गूगल पे जाना है, वहाँ से आपने एक्स मीटर के नाम से सर्च करना है और सर्च करने के बाद आपको ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। और डाउनलोड करने के बाद आपको इसको इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल करने के बाद और taskbar में आपको डाउनलोडिंग और अपलोडिंग स्पीड दिखेगी जितनी आप यूज़ करेंगे, हर सेकंड की आपको स्पीड वहां पे शो होती रहेगी। गाइस आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो बाकी सब वीडियोस की तरह अच्छी लगी होगी और आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और मिलते हैं मेरी अगली ऐसी ही न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।